हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तु मैं चैनल, वे सेवल ड्रोइंग्स में कुछ ऐसे टर्म्स लिखे रहेते हैं, जो हमको साथ एक बार या दो बार पढ़ने में सबज भी नहीं आते हैं, कि यह ड्रोइंग कहना क्या चाहती है, मतलब उस सेंबल का या उस नोट्स का क्या मतलब है इसी तरह एक नोट्स था मैंने जो मैंने देखा जब रही बार कि 3-dimensional reinforcement, अब 3-dimensional reinforcement क्या है, 3D reinforcement क्या है, यह हमको मेरे को नहीं पता था, जब मैंने उसके बारे में सर से पूछा या अपने सीनियर से पूछा, तो मुझे पता चला 3-dimensional reinforcement के बारे में, तो आपको भी कभी ऐसे इशू आ सकते हैं, कुछ ऐसे टर्म्स हो सकते हैं, जो आपको समझ मिना है, स्टार्टिंग स्टेज में, तो 3-dimensional reinforcement क्या है, यह जानने से पहले हम समझें कुछ basic terms, आप लोग में से maximum लोग जानते होंगे, stirrups 8 mm dia, stirrups 8 dia at the rate 150 center to center, यह maximum लोग जानते होंगे, इसका मतलब क्या stirrups को क्या बोलते हैं, ring 8 mm kit आया होनी चाहिए, और at the rate 150 center to center, 150 mm, मतलब यह क्या है, अगर मैं कॉलम के case में बात करूं, तो यह जो आपर जो ring देख रहे हैं, ठीक है, यह जो ring देख रहे हैं, इस ring की जो distance होनी चाहिए, एक दूसरे से, वो होनी चाहिए 150, मतलब कि इस ring से, इस ring के center की जो distance होगी, यह 150 mm होनी चाहिए, यह आप लोग अच्छी तरह रहे हैं, इसी तरह के दूसरा term की बात करूंगा, bottom 12 dia at the rate 150 center to center both way, अब यह both way क्या है, ठीक है, यह भी बहुत लोग जानते हों, यह बहुत common सी चीज है, धिर धिर मैं 3D reinforcement की बार में बताऊंगा, तो यह basic terms से आप अगर जान जाएंगे, तो 3D reinforcement आप अच्छे से जान पाएंगे, यह क्या होता, यह actually footing के case में काम आता है, ठीक है, footing में top की जाल अलग होते है, बाटम की जाल अलग होते है, तो अब इसमें 150 mm center to center both way क्या है, मतलब यह BW क्या होता, both way, between नहीं होता है, both way होता है both way क्या है, तो जैसे कि अब यह जो बार्स देख रहे हैं, जिसमें यह X axis के along लगा हुआ है, ठीक है यह पूरे ऐसे, और Y axis के along लगा हुआ है, यह वर तो लाइन टेंट होगे, यह तो यह जो दोनों बार्स है, जैसी जो दोनों बार्स देख रहे हैं, आप आर्स के बीच म मतलब कि यह हमारा बोथ वे बात करेंगे तो यह x-axis यह y-axis दोनों मतलब कि इस इस reinforcement से यह reinforcement आपका 150 और इस reinforcement से यह reinforcement का जो होगा वह 150 होगा मतलब जो एक box बनेगा वह होगा 150 by 150 का तो यह होगा 150 by 150 का बोथ वे मतलब कि x-direction में भी य-direction में भी बट 3D reinforcement क्या है तो यह भी actually footing का पार्ट है मतलब कि foundation का पार्ट है तो 3D reinforcement होता है कुछ ऐसा मतलब कि उसमें जो से लिखे रहते हैं वो कुछ इस तर लिखे रहते हैं कि 12 mm डाया एड़ रेट 300 सेंटर सु सेंटर टीमेंशनल रेंफोर्स्मेंट इसका मतलब क्या है आप पहले वर्टिकल खड़े कर लेंगे 300 की डिस्टेंस पर बार है नुम कट आया इस बार से इस बार की डिस्टेंस है 300 इस बार से इस बार की भी 300 है इसकी यहां से भी 300 है मतलब बोथ वे मतलब एकस वाई जो भी है एकस वाई जेट सब 300 होना चाहिए यह 300 हो गया फिर हम इसमें होर्जोंटल बाहते हैं यह बार की जो हाई टोनी चाहिए वह भी 300 इस बार से इस बार की भी डिस्टेंस होने 300 अब इसी तर इसमें एकस एकसिस में बाद लेंगे यह जो परपल वारा देख रहे है यहां पर म बादना है जिससे का आप यह सिंपल साइक ड्रॉइंग यह समझ लिए इसमें आपको बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा एक्चुली यह जो फाउंडेशन होती है मसीनों के लिए बनती है मैं इंडश्टी में काम करता हूं जिसमें हैवी फाउंडेशन बनाने पड़ती यह काफी हैवी मसीने आते जैसे 40 तंड पचास तंड की जो मसीने रहती है वहाँ पर हमको फाउंडेशन रहता है काफी हैवी बनाना पड़ता है उसमें आउटर पैरिफेरर स्टील डालने से काम नहीं चलता है वहाँ पर हम थ्री डाइमेशन रेंफोर्समेंट बात कर हम उस फाउंडेशन को हैवी करते हैं वहाँ पर जो फाउंडेशन की साइज होती है मैं आपको एक टेंटेटीव फाउंडेशन की साइज बता देता हूं वहाँ जो सबसे छोटी फाउंडेशन है वह तीन मीटर बाई चार मीटर बाई दो मीटर यह छोटी फाउंडेशन है तो इस तरह foundation में हम इस तरह reinforcement बाते हैं ताकि वो foundation काफी heavy load wear करने की capable हो जाए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों शेयर करिए। और इस वीडियो के रिगार्णि कोई भी सवाल है कोमेंट बॉक्स में कोमेंट कर ना भूले। विल्ट अपने नेक्च्छ वीडियो में, थैंक यू फो वाचिंग।